हेलो बच्चों, क्या हाल चाल, होप सभी ठीक हो गए। बच्चों आज की इस वीडियो में जानेंगे, कई बच्चे ये पूछ रहे थे कि ये मिड सेमेस्टर किस स्टूडेंट को देना है और किस स्टूडेंट को नहीं देना है, किस स्टूडेंट को Internal Exam देना है। तो ये एक सबसे बड़ा सवाल था। जितने भी बच्चे, चाहे वो B A, B S C, B Com, B B A, B L L B किसी भी कोर्स में पढ़ते हैं, तो उन सभी के लिए ये सबसे बड़ा फैक्टर था कि मिड सेमेस्टर भैया मुझे देना है कि नहीं देना है और किसको देना है किसको नहीं देना है, ये सारी चीज़ें बात करेंगे। तो इस कोर्स में चाहे आप यूजी में पढ़ते हो चाहे आप पीजी में पढ़ते हो, ये जो वीडियो है उन सभी स्टूडेंट के लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है बच्चों, ठीक है। तो सबसे पहले मिड सेमेस्टर किसको नहीं देना है वो जान लीजिए। तो ऐसे बच्चे जो लखनऊ विश्वविद्यालय इससे संबंध कॉलेज में बीए, बीएससी और बीकॉम में पढ़ते हैं, ठीक है, बीए, बीएससी, बीकॉम में पढ़ते हैं, तो उन स्टूडेंट को मिड सेमेस्टर एग्जाम नहीं होता। मतलब मिड सेमेस्टर एग्जाम क्या होता है, एग्जाम से पहले एक आपका टेस्ट होता था क्लास का, तो वो होता है। तो बीए, बीएससी, बीकॉम वाले बच्चों को नहीं देना है। किसको ये टेस्ट देना होता है मिड सेमेस्टर? तो जो बच्चे पीजी के सभी कोर्स में देना होता है मिड सेमेस्टर। और वही बात करो बीबीए में, बीकॉम ऑनर्स में, ठीक है, और BA एलएलबी में, L L B three year, मतलब पीजी के सभी कोर्सेस में आपको ये मिड सेमेस्टर एग्जाम देने होते हैं। अब ये मिड सेमेस्टर के रोल क्या होते हैं जरा ये भी बता दीजिए, और मिड सेमेस्टर जिसमें नहीं है उसमें क्या रोल होता है। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं ऐसे बच्चे जिनका बीए, बीएससी, बीकॉम वाले जो बच्चे हैं, इनका जो रोल होता है बच्चों, इनका जो Internal Exam होता है वो पच्चीस मार्क्स का होता है। अब पच्चीस मार्क्स में जो मिलता है दस मार्क्स आपके असाइनमेंट के मिलते हैं बच्चों, ठीक है, और दस मार्क्स आपके प्रेजेंटेशन के मिलते हैं। जो भी आप फाइल बनाओगे दस पंद्रह पेज का, उसे प्रेजेंट करते हो तो उसके लिए। और पाँच मार्क्स जो बच्चे होते हैं वो अटेंडेंस के होते हैं, जो भी आप कॉलेज जा रहे हो। तो ये पच्चीस नंबर का रोल इनके लिए होता है जो बच्चे बीए, बीएससी, बीकॉम में पढ़ते हैं, ठीक है। बाकी लोगों के लिए क्या रोल होता है, तो बाकी कोर्सेज में कुछ कोर्सेज में इसको दस नंबर का कराया जाता है, कुछ में है ये है। बट देखो बेसिकली बाकी जिन कोर्सेज में ये मिड सेमेस्टर है उसमें पूरा जो इंटरनल मार्क होता है बच्चों वो तीस नंबर का होता है, ठीक है। तो तीस नंबर में क्या होता है, जैसे फिफ्टीन फिफ्टीन मार्क्स का आपका मिड सेमेस्टर एग्जाम होता है, जिसमें आपके तीन क्वेश्चन चार क्वेश्चन आते हैं, तीन करने होते हैं, हर एक क्वेश्चन के आंसर के लिए पांच पांच नंबर मिलते हैं बच्चों। और पंद्रह नंबर जो होता है बच्चों, इसमें क्या क्या रोल होता है, तो फाइव मार्क्स आपके असाइनमेंट के होते हैं, फाइव मार्क्स आपके प्रेजेंटेशन के होते हैं, और फाइव मार्क्स जो होते हैं बच्चों वो आपके जो मिलते हैं अटेंडेंस के मिलते हैं, तीस नंबर, ठीक है। तो ये तीस नंबर में, तो ये बीबीए का होता है, बीकॉम ऑनर्स के होता है, और पीजी में सभी कोर्सेज के लिए होता है, और BA-LLB में होता है, बीसीए में होता है, ठीक है। तो ये थर्टी मार्क्स में ये पूरा डिवाइड है, ठीक है। तो ऐसे आपका ये पूरा इंटरनल मार्क्स का खेल होता है जो इंटरनल देना होता है। तो अब मिड सेमेस्टर में अब आपके पास एक सवाल होगा, ऑब्वियस बात है कि भाई एक सवाल तो बनता ही बनता है कि भैया अगर ये इंटरनल हम ना दें और डायरेक्ट एक्सटर्नल एग्जाम दे दें तो क्या हम पास हो जाएंगे? तो देखिए, जब से एन ई पी आया एक फायदा होता है, आपको पता है। पहले का जो रूल था, ओल्ड जो रूल था, उसमें अगर स्टूडेंट अस्सी मार्क्स का जो पेपर होता था उसमें अगर सत्ताईस मार्क्स नहीं लेके आता था तो उसको फेल कर दिया जाता था रिटन एग्जाम में। अब क्या है कि एक्सटर्नल एग्जाम जो ये होता होता है और Internal Exam जो पच्चीस नंबर का तीस नंबर का होता है वो वो दोनों नंबर मिला के अगर आपका तैंतीस नंबर आ गया तो आप पास माने जाते हो। ठीक है, तो इसका अंदाजा आप इंटरनल एग्जाम से लगा सकते हो। ठीक है, तो आपको अब ये ये नियम बदल गया। ठीक है, इंटरनल में सपोज करो आपका आ गया पंद्रह से अट्ठारह बीस नंबर आ गया और तेरह नंबर आपको यहां मिल गया तो भी आप पास हो जाओगे, यूनिवर्सिटी पास हो जाओगे। लेकिन एक दिक्कत आएगी, तीसरे सेमेस्टर में आप नहीं जा पाओगे। तीसरे सेमेस्टर में जाने के लिए आपका फाइव सी जी पी ए से ऊपर होना चाहिए। पांच सी जी पी ए से जब ऊपर होगा, मतलब पचास परसेंट से ज्यादा नंबर होगा, तभी आप तीसरे सेमेस्टर में जा पाओगे। ठीक है, तो ये आपके मिड सेमेस्टर के रोल होते हैं जो इंटरनल चल रहे हैं, वो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और कई सारे कॉलेजेस, यूनिवर्सिटी या हर जगह अब आपसे असाइनमेंट मांगा जा रहा होगा। ठीक है, तो भाई असाइनमेंट जमा करने में पीछे मत हटिएगा, दो चार दस पेज का लिखना होता है, एक दिन बैठोगे लिख दोगे और ले जाके जमा कर दोगे आराम से। जो ये पच्चीस नंबर का है, पच्चीस में कम से कम अट्ठारह नंबर बीस नंबर हर कॉलेज में मिल जाता है। ये सेफ मौका होता है स्कोर गेन करने का। और मिड सेमेस्टर वाले बच्चों मिड सेमेस्टर में प्रेजेंट हो जाना और असाइनमेंट प्रेजेंटेशन देना, तो उसमें भी बाईस पच्चीस नंबर मिल जाता है। अगर आप नहीं दोगे, मान लो आपका इंटरनल देने का मन नहीं है, तो इससे क्या डिग्री पे इंपैक्ट होगा? नहीं, आपको तब पचहत्तर नंबर का जो पेपर होगा या सत्तर नंबर का जो पेपर होगा, तो देखो पचहत्तर नंबर के पेपर में आपको कम से कम तैंतीस नंबर लाने होंगे, तभी आप पास माने जाओगे। एक्सटर्नल जो रिटर्न वाला होगा, इंटरनल ला दोगे तो भी चलेगा, लेकिन तैंतीस नंबर ओवरऑल आने चाहिए। ठीक है, और सत्तर में कम से कम तैंतीस नंबर आने चाहिए। पी जी वाले जो बच्चे हैं और बीकॉम ऑनर्स और बी बी ए वाले जो बच्चे हैं, इनको तैंतीस नंबर लाना होगा। तो आप लोग इंटरनल मत छोड़िएगा, इंटरनल चल रहा है सभी कॉलेजेस में, तो जितने भी असाइनमेंट प्रेजेंटेशन जो भी बनाना वो बनाइए और दीजिए। ठीक है, ज्यादा कुछ टेंशन मत लीजिए। ठीक है, टॉपिक मिला, टॉपिक गूगल कर लीजिए, लिखना शुरू करिए, ले जाइए, दो चार मिनट पढ़ लीजिए, पांच मिनट में प्रेजेंटेशन दीजिए, काम खत्म हो गया आपका असाइनमेंट प्रेजेंटेशन। ठीक है, बात रह गई आपको अच्छे से तैयारी की जरूरत है आपके Semester Exam के लिए। अगर आप Semester Exam की बात करूं तो आपका जो एग्जाम होगा सत्तर नंबर पचहत्तर नंबर का होने वाला है, जिसमें टेन लॉन्ग क्वेश्चन आएंगे, फाइव करने हैं। तो पास होना चाहते हो, अच्छे नंबर लेके आना चाहते हो, तो अच्छे नंबर लाने के लिए आप क्या करिए, हमारे मोबाइल ऐप luupdate को डाउनलोड कर लीजिए, जहां पे बच्चों B A, B S C, BCom, B A L L B, MCom, L L B सभी कोर्सेज की तैयारी कराई जाती है। तो एक बार आप मोबाइल ऐप जब डाउनलोड कर लोगे, आप अपने फेवरेट कोर्स पे क्लिक करिएगा, वहाँ सारी चीज़ें आपको टॉपिक वाइज बच्चों वीडियो क्लास भी अवेलेबल होता है, तो आप वहाँ से तैयारी करेंगे तो आपके एग्जाम के लिए बेटर होगा। और ख़ास बात यह है कि पी वाई क्यू के लिए कहीं आपको इधर उधर चक्कर नहीं लगाना पड़ेगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट के लिए कहीं इधर उधर चक्कर नहीं लगाना पड़ेगा, सारी चीज़ें उस कोर्स में अवेलेबल होंगी। होपफुली आपको Internal Exam का पूरा मतलब समझ में आ गया होगा। कोई भी डाउट होता है बच्चों तो आप एक काम कर सकते हो, luupdate mobile app के चैट बॉक्स में आके पूछ सकते हो। Thank you so much बच्चों फॉर वॉचिंग this video.